अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम कुर्रतुलैन है और आप देख रहे हैं Property Expo, जो कि पाकिस्तान का number one property YouTube channel है, जिसमें हम आपके लेकर आते हैं पाकिस्तान भर से प्रॉपर्टी की news updates, project reviews and best investment opportunities. Ji viewers, आज की जो मेरी वीडियो है वो है जी five best option and low cost option जो है Five Marla के, वो मैं आज आपसे डिस्कस करूँगी। मैं किसी को रैंक नहीं करी कि कौन सा अच्छा है या कौन सा बुरा। आज मैं जस्ट आपको पांच ऑप्शन बता दूँगी, क्योंकि ये पाँच वाला जो एक आइडियल साइज़ है, हर कोई लेना चाहता है, तो इसको मैं आपको इजी कर दूंगी कि काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे पी सी एच एस बेस्ट है, आई सी एच एस बेस्ट है, गुलबर्ग बेस्ट है, पार्क व्यू बेस्ट है या कौन सा है ना। तो आज मैंने फाइव सोसाइटीज़ सेलेक्ट की हैं जो कि लो कॉस्ट भी हैं, जिनकी एन ओ सीज़ भी हैं और जिनके आ, मतलब डेवलपमेंट और फ्यूचर जिनका है, तो वो डिस्कस करूँगी। इस तरह तो देखा जाए तो बहुत इससे भी सस्ती सोसाइटीज़ हैं, लेकिन हम देखेंगे जो लीगली भी अप्रूव्ड हो और ओवरऑल जिनमें बेनिफिट भी हो आपको, मतलब आपकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर हो। तो मैं उनको वन बाय वन करके आपको बता देती हूँ। पहले जो है जी सोसाइटी वो है आई C H S. I C H S की बात की जाए तो मैं आपको थोड़ा सा इनका इंट्रोडक्शन दे दूँ। अगर डिटेल रिव्यू देखना है तो ये जो भी सोसाइटी का मैं नाम ले रही हूँ, आप डिटेल रिव्यू मेरे वीलॉग पे पड़ा हुआ है हर सोसाइटी का, तो आप देख सकते हैं। बट शॉर्टकट में आपको मैं बताऊँ Five Marla क्यों वहाँ पे लें, तो आई सी एच एस की जहाँ तक बात आती है, जो नंबर वन की सोसाइटी हमारी आई सी एच एस, एक तो ये इस्लामाबाद ज़ीरो पॉइंट से जो है तकरीबन चालीस चालीस किलोमीटर की दूरी पे है और उसके साथ फिर जो है फ़तेह जंग रोड पे आती है, डेवलप हो रही है, वहाँ पे घर भी बन रहे हैं और बहुत ही लो, जो इसकी मज़े की बात है वो बहुत ही लो कॉस्ट है। यहाँ पे जो आपको पाँच मरला मिल जाता है वो तकरीबन आठ लाख पचहत्तर हज़ार, दस लाख तक भी मिल जाता है। मतलब डिफरेंट है, कुछ पुराने हैं, कुछ फ़ेज़ टू और फ़ेज़ वन है, तो मतलब दस एक लाख रुपए में आपको यहाँ पे पाँच मरला मिल जाता है। तो यहाँ पे आप इसलिए इन्वेस्टमेंट करें। अभी राइट now वहाँ पे रहने की तो मैं किसी को सजेशन नहीं दूंगी। तो आप लोग अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं थोड़ी चार पाँच साल के लिए, और मेरे ख्याल से चार पाँच साल बाद वो जो एयरपोर्ट की बैक साइड की सोसाइटीज़ है उनको बहुत बेनिफिट होने वाला है, तो आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, long time investment. Number two की जो सोसाइटी है वो है जी C B R town phase two. C B R की बात की जाए तो सी बी आर फेज़ वन इन्होंने बहुत अच्छा डेवलप किया, बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं और बहुत अच्छा नाम इन्होंने बनाया है। और मतलब ट्रैक रिकॉर्ड देख के आ, मतलब फ्यूचर भी अच्छा होता है, अगर ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो तो फ्यूचर ज़्यादा ही अच्छा हो जाता है। तो सी बी आर की एक ख़ास बात यह भी है कि वो आई सिक्सटीन जो है आ, बिल्कुल उसके साथ आता है जो सी डी ए सेक्टर है। और सेकेंडली ज़ीरो पॉइंट से इसका जो डिस्टेंस बनता है वो तकरीबन तेईस से साढ़े पच्चीस किलोमीटर बनता है। और यहाँ पे जो ख़ास बात है सी बी आर टाउन की, एक तो वो डेवलप हो चुका हुआ है, वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आ गई हैं, मतलब मस्जिद बन रही है, कमर्शियल बन रहे हैं, रोड्स बनी हुई हैं और सोसाइटी को मेंटेन किया हुआ है ग्रीनरी वगैरह का, तो ओवरऑल वहाँ पे दो चार घर भी बन गए हुए हैं। तो अब वो ये रिहाइश के काबिल हो जाएगा। तो वहाँ पे जो नेक्स्ट टू ईयर में आप देखेंगे तो नेक्स्ट टू थ्री ईयर में अच्छी खासी वहाँ पे जो है पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, तो सोसाइटी में आप घर बना सकते हैं। और इसकी जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि ये तो उससे भी लो कॉस्ट है जो कि।
आई सी एच एस है। यहाँ पे तकरीबन जो आई सी एच एस के क्या यार, अच्छा, इसकी जो ख़ास बात है वो एक ये है कि जी इसकी जो प्राइसेस हैं वो भी बहुत रीज़नेबल हैं, एक डेवलप है। सेकेंडली यहाँ पे जो प्राइसेस हैं वो तकरीबन आपको Five Marla नौ लाख रुपए में मिल जाता है मैं तकरीबन। तो प्राइस भी बहुत अच्छी है, डेवलप भी है, एन ओ सी भी अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है और सी डी ए सेक्टर के साथ है, तो सी डी ए सेक्टर काफ़ी ज़्यादा आबाद है। तो ज़ाहिर सी बात है जब सी डी ए सेक्टर के साथ आस पड़ोस में जो ज़मीन होती है उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, क्योंकि आपको पता है सारे लोग जो है सी डी ए सेक्टर को प्रेफर करते हैं, तो इसको ये भी बेनिफिट होना है इन फ्यूचर। तो यहाँ पे भी आप इन्वेस्टमेंट करने में कर सकते हैं, अच्छा ऑप्शन है। नंबर थर्ड पे जो सोसाइटी है वो है जी पी ई सी एच एस, जो कि Pakistan employ cooperating housing society है। और मैंने इसको जब विज़िट किया, मैं, मैं मतलब मुझे इसको खुद दिल कर रहा था उस टाइम भी मैंने काफ़ी तारीफ़ की थी, मुझे बहुत ही पसंद आई थी पर्सनली। एक तो कॉस्ट की वजह से मुझे पसंद आई थी और सेकेंडली ज़ीरो पॉइंट से जब आप जाते हैं तो स्ट्रेट आप जाते हैं कश्मीर हाईवे पे, ठीक है, और कश्मीर हाईवे को कंटिन्यू करते हुए एयरपोर्ट रोड पे जैसे ही आप एंटर होते हैं तो वहीं से मुमताज़ सिटी के पास से इसका अंदर से रास्ता जा रहा है, वो डायरेक्टली आपको सोसाइटी पी सी एच एस तक ले जाता है। तो इसकी एक तो लोकेशन बहुत अच्छी है, तकरीबन ये बीस किलोमीटर या इक्कीस किलोमीटर बनता है जो ज़ीरो पॉइंट से तकरीबन। तो इसका जो एक्सेसिबिलिटी है वो बहुत अच्छी है। सेकेंडली सोसाइटी जो है डेवलप सोसाइटी है, प्राइसेस बहुत रीज़नेबल हैं लोकेशन के अकॉर्डिंगली देखा जाए। और यहाँ पे इसकी एक जो मुझे मज़े की बात लगी है वो ये कि आप वहाँ पे अगर अभी घर बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, लेकिन उन्होंने जो सोसाइटी वालों ने इसमें थोड़ी सी जो प्रॉब्लम है वो सोसाइटी बहुत कम प्राइसेस पे सेल कर दी थी, तो शायद इसके एक्सपेंडिचर इनसे पूरे नहीं हो रहे। तो सोसाइटी की जो इम्यूनिटीज़ हैं जो कि कहते हैं ना क्वालिटी, वो काफ़ी इन्होंने डाउन की हुई है। लेकिन फ्यूचर इसका अच्छा हो जाना है, घर आप लोगों ने बनाने, गलियाँ शलियाँ बन जाएंगी, तो यहाँ पे भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे जो प्राइस है ये बिल्कुल मुमताज़ सिटी में जैसे कि आप देख लें, अगर आपको तकरीबन पैंतीस चालीस लाख रुपए का अगर प्लॉट मिलता है पाँच मरले का, तो यहाँ पे आपको पंद्रह से अठारह लाख में मिल जाता है। बिल्कुल साथ साथ जुड़ी हुई हैं, मुमताज़ सिटी से तकरीबन डेढ़ एक किलोमीटर की दूरी पे है। तो मेरे ख्याल से आपके पंद्रह दो प्लॉट आ जाते हैं, तो इसलिए भी ये बेस्ट ऑप्शन है। मुमताज़ सिटी वालों ने कौन सा इतना ख़ास डेवलप कर लिया, वो देखें एंटर होते सोसाइटी ख़त्म हो जाती है और एक्सपेंसिव भी है। ये थी तीसरी सोसाइटी। नंबर फोर पे जो सोसाइटी आती है वो है जी Capital Smart City. Capital Smart City आपको पता है हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड का प्रोजेक्ट है और वो पाकिस्तान का सबसे पहला स्मार्ट सिटी बनने को जा रहा है। और इसकी आ, मैंने इसलिए सिलेक्शन किया है, चक्री रोड पे काफ़ी सारी आजकल लोगों मतलब इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और मतलब चक्री रोड इस टाइम काफ़ी इन है मार्केट में, तो वहाँ पे मुझे ऐसा कोई ऑप्शन और नज़र नहीं आया क्योंकि वहाँ पे जो प्रोजेक्ट की एन ओ सी के प्रॉब्लम है, इसलिए वहाँ पे कोई सेकंड ऑप्शन मैंने आपको नहीं दे रही, क्योंकि जब तक लीगली सोसाइटी अप्रूव ना हो तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम है, मतलब आपकी इन्वेस्टमेंट ही स्टेक पे होती है, रिस्क पे होती है। तो यहाँ पे मुझे जो ऑप्शन नज़र आया Capital Smart City, प्राइसेस इसकी देखी जाएँ तो ये जो पाँच Marla की इनकी प्राइस है अब बी तेईस से पच्चीस लाख रुपए है, लेकिन ये कि थो ज़्यादा महंगी भी नहीं है और ज़्यादा सस्ती भी नहीं है, एवरेज रेट है। और जो फैसिलिटीज़ ये जो कह रहे हैं देंगे, अगर ये सारी चीज़ें फैसिलिटीज़ वगैरह देते हैं तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। बस इसमें जो मुझे एक ही चीज़ नज़र आई है वो इसकी जो लोकेशन है, जो डिस्टेंस है ज़ीरो पॉइंट इस्लामाबाद से, वो तकरीबन एटी टू किलोमीटर है, बयासी किलोमीटर, वो थोड़ा सा इसका दूर है। अगर आप उसको कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं तो ओवरऑल देखा जाए तो एक्सीलेंट सोसाइटी है, बेस्ट है। लॉन्ग टाइम थोड़ा सा लगेगा, लेकिन ये है कि चक्री रोड का अच्छा ऑप्शन है। चक्री रोड को देखते हुए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। नंबर फाइव पे जो सोसाइटी आती है वो आती है जी गुलबर्ग ग्रीन। आ, मेरी अपनी बहुत फेवरेट सोसाइटी है। मैं अगर घर बनाऊंगी तो मैं गुलबर्ग में ही अपना घर बनाऊंगी, क्योंकि इसका जो है एक तो ये मिड में आती है, सेंटर में आती है, इस्लामाबाद से, रावलपिंडी से और रवात से आ, इनके सेंटर में आती है। और लोकेशन वाइज ये मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पे ओवरऑल फैसिलिटीज़, कमर्शियल, यूनिवर्सिटीज़ और सारी चीज़ें मुझे एक सोसाइटी में ही मिलेंगी और काफ़ी बड़ी सोसाइटी है, एक छोटी सोसाइटी नहीं है। थर्ड नंबर पे इसकी ये बात है कि काफ़ी सारे लोग कह रहे होंगे कि इसकी डेवलपमेंट नहीं होती है, मुझे पता कमेंट्स आएंगे, लेकिन देखिए जब सस्ती चीज़ होती है उसको थोड़ा सा टाइम लगता है, फिर सोसाइटी चार गुना बड़ी है अदर सोसाइटी से, तो टाइम तो लगना ही है। तो वहाँ पे जो इस टाइम, क्योंकि इन फ्यूचर वो एक नेक्स्ट ब्लू एरिया टाइप बनेगा, क्योंकि वहाँ पे जो बिज़नेस हब बनने को जा रहा है, जैसे अभी ब्लू एरिया के साइड के जो घर हैं उनकी जो प्राइसेस हैं आजकल कोई सुनना अफोर्ड करना तो दूर की बात है, सुनना ही पसंद नहीं करता। तो इसलिए भी गुलबर्ग का जो फ्यूचर है बहुत अच्छा होने वाला है। तो अभी भी काफ़ी महंगा है, लेकिन यह कि अभी जो लोग इस टाइम पे जो वहाँ इन्वेस्टमेंट कर लेंगे तो फ्यूचर में वो मुझे भी दुआएं देंगे कि मैडम ने कोई अच्छी चीज़ सजेस्ट की थी। तो इस्लामाबाद का ये ऑप्शन है। बाकी मैंने जो आपको बताया है ये I C H S, P C H S और जो कि सी बी आर टाउन, ये रावलपिंडी के ऑप्शन है। लेकिन जो इस्लामाबाद का सस्ता और बेस्ट ऑप्शन है वो ये है कि गुलबर्ग ग्रीन है। बाकी देखा जाए पार्क व्यू, इनक्लेव वगैरह ये सारे काफ़ी एक्सपेंसिव हैं, तो उनका जो पाँच Marla काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो यहाँ पे ये है कि गुलबर्ग का जो आपको मिल जाता है वो नॉन डेवलप, जो कि ढाई साल में पोजीशन ये कह रहे हैं दे देंगे, होपफुली ये दे दें। थोड़ा सा पोजीशन का इनका मसला होता है, लेकिन ये कि आईबी की सोसाइटी है, सिक्योर है और ये लोग दे ही देंगे, दो चार साल बाद ही दे दें। जहां आपने पंद्रह पंद्रह साल से इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं वहां पे आप लोगों को आज तक प्लॉट नहीं मिल रहे, तो ये मेरे ख्याल से उनसे बेटर ऑप्शन है। एन ओ सी अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है, डिलीवरी करना है इन्होंने, डेफिनेटली डिलीवर कर देंगे, थोड़ा लेट भी किया तो कर देंगे। तो यहाँ पे जो इनका पाँच Marla है वो तकरीबन आपको मिल जाता है बाईस से पच्चीस लाख और पार्क फेस या कॉर्नर वगैरह देखें तो वो सताईस में और मैं मोस्टली लोगों को मुझसे पूछते तो मैं डायरेक्टली कह देती हूँ गुलबर्ग तो काफ़ी सारे लोग कह रहे होते हैं कि मैडम आप गुलबर्ग की एजेंट तो नहीं है। एक्चुअली गुलबर्ग एक ऐसी सोसाइटी है जहाँ से रिटर्न्स भी आ रहे होते हैं, जहाँ से इन्वेस्टमेंट भी आपकी ईजी है, सिक्योर भी है और लोकेशन बहुत अच्छी है। इसमें मतलब तमाम खूबियाँ हैं, सिर्फ सिवाय एक के जो कि ये पोजीशन लेट कर देते हैं। मिल जाएगी, सोसाइटी ने डेवलप होना ही होना है, तो बस इस चीज़ को थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। लेकिन मैं आप लोगों को ये भी कहती हूँ कि आप जब जाते हैं प्लॉट लें, आप ऐसी चीज़ ना लें जो पोजीशन नहीं है, आप पोजीशन वाला ले लें, थोड़े पैसे ज़्यादा लगा लें, लेकिन अच्छी चीज़ को लें ताकि आपको बाद में पछताना ना पड़े। जी व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो, होपफुली आपको ये पसंद आई होगी। ये वो ऑप्शन थे पांच जो Five Marla के जो सस्ते भी थे और मतलब सिक्योर भी थे और एनओसी अप्रूव्ड प्रोजेक्ट थे, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा हैं, इससे भी low cost के मिलते हैं, लेकिन लीगली वो अप्रूव नहीं है। तो मैं आप लोगों को वहाँ पर कभी भी मैं आप, आप अपने डीलर्स की तरह आपको वहाँ पर धक्का नहीं दूँगी जहाँ पर आपकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर ही ना हो। तो बड़ी मुश्किल से पैसा कमाया जाता है, हक हलाल का इंसान कमाता है और डीलर हज़रात उनको किस तरह से आ, कहते हैं ना डुबा देते हैं, तो बाद में फिर पछताने से बेहतर होता है कि आप अच्छी जगह पे और लीगल जगह पे और सिक्योर जगह पे इन्वेस्टमेंट करें। तो इसलिए ये मैंने पांच ऑप्शन जिनको मैंने विज़िट किया था, इस तरह से तो मैंने बहुत विज़िट किए हैं और भी बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं भी, लेकिन वो काफ़ी महंगे हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं महंगे Five Marla के अच्छे ऑप्शंस बताऊं तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उस पर भी मैं वीडियो बना दूँगी और मैं शॉर्टकट में आपको चीज़ें भी बता दूंगी ताकि आपके लिए ईजी हो जाएँ। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इसी के साथ कुर्रतुलैन को इजाज़त दें। और जाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, मैंने फेसबुक का पेज जो ग्रुप बनाया है और उसमें आप ऐड हो सकते हैं। वहाँ पे ये आपको बेनिफिट हो जाएगा कि काफ़ी सारे लोग कॉल्स कर रहे होते हैं, मैसेज कर रहे होते हैं, रिस्पॉन्ड नहीं कर सकती होती मैं। तो वहाँ पे ये कि एक तो ग्रुप में आप एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं ग्रुप मेंबर बन के, और सेकेंडली वहाँ पे जो है जो कि हमारे टीम मेंबर अदर मेरे हैं, कोई मेरे एडमिन वगैरह जो कोई भी मैं जिसको मतलब जिसको भी सिलेक्ट करती हूँ तो वो आपको वहाँ पे रिस्पॉन्ड करता रहेगा ऑन टाइम, तो इसका भी आपको बेनिफिट हो जाएगा। तो होपफुली ये भी आप इसमें ऐड हो जाएंगे। तो इसी के साथ कुर्रतुलैन को इजाज़त दें, मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।